आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं अंग्रेजी के शब्दों को पढ़ने का एक ऐसा आसान सा तरीका जिसकी मदद से आप किसी भी अंग्रेजी के शब्द को पढ़ना सीख सकते हैं। तो अगर आप आज की क्लास को ध्यान से पूरा देख लेते हैं तो आपके लिए अंग्रेजी पढ़ना बहुत हद तक आसान हो जाएगा। तो चलिए फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लोग भूल जाते हैं। और हमसे जुड़ने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा लेना, साथ ही घंटी को भी दबा लेना, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं।
हमारा पहला शब्द है और इसे हम बोलते हैं कोल्ड। क्या बोलते हैं? कोल्ड। सी के लिए यहाँ पर क का इस्तेमाल हुआ और ओ के लिए क पे ओ की मात्रा आ गई। एल के लिए यहाँ पर आधे ल का इस्तेमाल किया और डी के लिए ड का, तो ये बन गया cold. C O L D cold. Cold का मतलब होता है ठंडा। ये हमारा अगला शब्द है, इसे हम बोलते हैं हॉट। क्या बोलते हैं? हॉट। एच से हो गया ह और ओ से यहाँ पर इस तरीके से ओ आ गया और टी को ट लिखते हैं तो यहाँ ट लिख दिया, तो ये बन गया hot. H O T hot. Hot यानी गर्म। अगला शब्द है well. W E double L well. तो डब्लू से हो गया व और ई से यहाँ पर व पे एक ही मात्रा आ गई और डबल एल के लिए ल का इस्तेमाल हुआ है, तो ये बन गया well. W E double L well. Well यानी अच्छा, जैसे कहते हैं ना ऑल इज़ वेल, ठीक है। और वेल का मतलब कुआं भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है सेल। एस से हो गया स और ई से स पे एक ही मात्रा आ गई और डबल एल से हम हम एल को ल लिखते हैं तो यहाँ ल लिख दिया, तो ये बन गया sell. S E double L sell. Sell का मतलब होता है बेचना, कोई चीज़ बेचने को सेल कहते हैं, ठीक है। अगला शब्द है we. W E we. W से हो गया व और ई से यहाँ पर बड़ी की मात्रा आएगी तो व पे बड़ी की मात्रा आ गई, तो ये बन गया वी। वी का मतलब होता है हम लोग या हम, ठीक है। नेक्स्ट है ही। एच ई ही। एच से हो गया ह और ई से बड़ी की मात्रा आ गई ह पे, तो ये बन गया ही। ही यानी वह, और ही का इस्तेमाल किसके लिए होता है? किसी पुरुष के लिए यानी किसी लड़के के लिए होता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा शी. एस एच से हो गया श और ई से श पे बड़ी की मात्रा आ गई, ये बन गया she. S H E she. She का मतलब भी होता है हिंदी में वह, और शी का इस्तेमाल किसके लिए होता है? किसी लड़की के लिए यानी किसी स्त्री के लिए होता है। फिर नेक्स्ट वर्ड है हमारा मी। एम ई मी। एम से हो गया म और ई से म पे बड़ी की मात्रा आ गई, तो ये बन गया मी। मी का मतलब होता है मुझे। क्लियर है? नेक्स्ट वर्ड है B.
बी ई बी, तो बी से हो गया ब और ई से ब पे बड़ी की मात्रा आ गई तो ये बन गया बी, और बी का मतलब क्या होता है हिंदी में? होना। ठीक है, अगला शब्द है lap, L A P lap. L, L से हो गया ल और ए से यहाँ पर ल पे आई की मात्रा आ जाएगी और पी से होता है प, तो ये बन गया लैप। ठीक है, लैप का मतलब क्या होता है? गोद। ठीक है, गोदी को क्या कहते हैं? लैप कहते हैं। अगला शब्द है mad, M A D mad. M से हो गया म और ए से म पे आई की मात्रा आ गई और डी से ड, तो ये बन गया मैड। मैड का मतलब होता है पागल। ठीक है, पागल को क्या कहते हैं? मैड कहते हैं। नेक्स्ट है nap, N A P nap. N को न लिखते हैं और ए के लिए न पे आई की मात्रा आ गई, पी को प, तो ये बन गया nap, N A P nap. Nap का मतलब होता है झपकी, झपकी लेने को नैप बोलते हैं इंग्लिश में। नेक्स्ट है pan, P A N pan. P से हो गया प, ए से प पे आई की मात्रा आ गई, एन को न लिखते हैं तो ये बन गया pan, P A N pan. Pan यानी कढ़ाई, जो कढ़ाई होती है उसे पैन बोला जाता है। फिर है tap, T A P tap. T से हो गया ट, ए से ट पे आई की मात्रा, पी से प, तो ये बन गया टैप। टैप यानी नल, नल को टैप बोला जाता है। फिर है man, M A N man. M से हो गया म और ए से म पे आई की मात्रा आ गई, एन को न लिखते हैं हिंदी में तो न लिख दिया, तो ये बन गया man, M A N man. Man यानी आदमी। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड है हमारा jet, J E T jet. J को ज लिखते हैं तो यहाँ ज लिख दिया, ई के लिए ए की मात्रा आ गई तो ज पे ए की मात्रा लगा दी, टी के लिए ट, तो ये बन गया जेट, जेट यानी यान। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड है red, R E D red. R को र लिखते हैं, ई के लिए र पे ए की मात्रा आ गई, डी को ड, तो ये बन गया रेड। रेड यानी लाल, लाल रंग को रेड बोला जाता है। फिर है bet, B E T bet. B को ब लिखते हैं, ई के लिए ब पे ए की मात्रा आ गई, टी के लिए ट, तो ये बन गया बेट। बेट का मतलब होता है शर्त, शर्त लगाने को बेट बोला जाता है।
नेक्स्ट वर्ड है get, G E T get. G को ग लिखते हैं ई के लिए, ग पे ए की मात्रा आ गई, टी को ट, तो ये बन गया गेट। गेट का मतलब होता है पाना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है lip, L I P lip. L को ल लिखते हैं तो यहाँ ल लिख दिया। आई के लिए छोटी ई की मात्रा का इस्तेमाल हुआ, ल पे छोटी ई की मात्रा आ गई, पी को प, तो ये बन गया लिप। लिप का मतलब होता है होठ, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है rip, R I P rip. R के लिए हो गया र, आई के लिए र पे छोटी की मात्रा आ गई, पी को प लिखते हैं तो ये बन गया रिप। रिप का मतलब होता है फाड़ना, ठीक है, कोई चीज़ फाड़ने को रिप बोलते हैं। फिर है hid, H I D hid. H से हो गया ह, आई के लिए ह पे छोटी की मात्रा, डी को ड, तो ये बन गया हिड। हिड का मतलब होता है छुपाना, ठीक है। फिर है kid, K I D kid. K को लिखते हैं क और आई के लिए क पे छोटी की मात्रा आ गई, डी को ड, तो ये बन गया किड। किड यानी बच्चा, ठीक है, बच्चे को क्या बोलते हैं, किड। नेक्स्ट वर्ड है sip, S I P sip. S से हो गया स, आई के लिए स पे छोटी की मात्रा आ गई, पी को प लिखते हैं तो ये बन गया sip. S I P sip. Sip का मतलब होता है घूंट, कहते हैं ना सिप सिप करके पानी पियो, यानी घूंट घूंट करके पानी पियो, ठीक है। फिर है bid, B I D bid. B को ब लिखते हैं और आई के लिए ब पे छोटी की मात्रा आ गई, डी को ड, तो ये बन गया bid, B I D bid. Bid का मतलब होता है बोली, बोली लगाने को बिड बोला जाता है। नेक्स्ट वर्ड है day, D A Y day. D को लिखते हैं ड और ए के लिए हम ए की मात्रा लगा देंगे ड पे और वाई का इस्तेमाल नहीं हुआ है तो ये बन गया डे, ठीक है। डे का मतलब होता है दिन। नेक्स्ट है say, S A Y say. S को लिखते हैं स और ए के लिए स पे ए की मात्रा आ गई तो ये बन गया से। से का मतलब कहना, कुछ कहने को से बोला जाता है। फिर है play, P L A Y play. P को, पी के लिए यहाँ पर आधे प का इस्तेमाल हुआ है, एल के लिए ल का और ए के लिए ल पे ए की मात्रा आ गई, वाई का इस्तेमाल नहीं किया है तो ये बन गया प्ले।
P L A Y play. Play का मतलब होता है खेलना, ठीक है। नेक्स्ट है clay, C L A Y clay. C के लिए यहाँ पर आधे क का इस्तेमाल किया गया है, एल के लिए ल का और ए के लिए ल पे ए की मात्रा का इस्तेमाल हुआ है और वाई का इस्तेमाल नहीं हुआ, तो ये बन गया क्ले। क्ले का मतलब होता है मिट्टी, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है pray, P R A Y pray. P के लिए प का इस्तेमाल हुआ, आर के लिए आधे र का और ए के लिए प, ए की मात्रा का, तो हमने प पे ए की मात्रा लगा दी और वाई का इस्तेमाल नहीं हुआ है, तो ये बन गया प्रे, ठीक है। प्रे का मतलब होता है पूजा करना या प्रार्थना करना, ठीक है। नेक्स्ट है baby, B A B Y baby. B को ब लिखें लिखते हैं और ए के लिए ब पे ए की मात्रा आ गई, फिर से बी है तो यहाँ फिर से बी आ जाएगा और वाई के लिए यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा का इस्तेमाल हुआ है तो ब पे बड़ी ई की मात्रा आ गई, तो ये बन गया baby. B A B Y baby, baby यानी बच्चा। नेक्स्ट वर्ड है look, L double O K look. L को ल लिखते हैं तो यहाँ ल लिख देंगे और ओ के लिए बड़े उ का इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पर हम छोटे उ का इस्तेमाल करेंगे। उसका रीज़न ये है कि जब हम लुक बोल रहे हैं तो उस पर डबल ओ पे हम थोड़ा कम जोर दे के बोल रहे हैं, तो जब भी ओ पर कम जोर दे के बोला जाता है तो वहाँ पर छोटे उ का इस्तेमाल होता है, तो यहाँ छोटा उ लगेगा। फिर है के, के को लिखते हैं क, तो ये बन गया लुक। लुक का मतलब होता है देखना, ठीक है। नेक्स्ट है good, G double O D good. G को, जी के लिए हो गया ग और ओ के लिए यहाँ पर भी छोटे उ का इस्तेमाल होगा। रीज़न सेम है कि जब गुड बोल रहे हैं तो उसमें ओ पर थोड़ा कम जोर दे के बोला जा रहा है, इसलिए यहाँ पर छोटे उ का इस्तेमाल होगा। और डी को लिखते हैं ड, तो ये बन गया good, G double O D good, good यानी अच्छा। नेक्स्ट वर्ड है leg, L E G leg. L के लिए हो गया ल और ई के लिए ए की मात्रा आएगी तो ल पे ए की मात्रा आ गई, जी को लिखते हैं ग, तो ये बन गया लेग, लेग यानी टांग, ठीक है। फिर है wet, W E T wet. W के लिए हो गया व और ई के लिए व पे ए की मात्रा आ गई, टी को लिखते हैं ट, तो ये बन गया वेट। वेट का मतलब होता है गीला। नेक्स्ट वर्ड है sleep, S L double E P sleep. S के लिए यहाँ पर आधे स का इस्तेमाल हुआ है और एल के लिए ल का और डबल ई है और ई के लिए यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा का इस्तेमाल हुआ है और पी को लिखते हैं प, तो ये बन गया sleep, S L double E P sleep, sleep यानी सोना। फिर है घी, जी एच डबल ई घी।
जी एच से हो गया घ और ई से बड़ी की मात्रा आ गई घ पे, तो ये बन गया घी। ठीक है, जी एच डबल ई घी। फिर है B, B double E, B को लिखते हैं ब और डबल ई के लिए यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा का इस्तेमाल हुआ है तो ब पे बड़ी ई की मात्रा आ गई तो ये बन गया बी। बी का मत, बी का मतलब होता है मधुमक्खी, मधुमक्खी को बोलते हैं बी। ठीक है, नेक्स्ट है weep, W double E P weep. W को लिखते हैं व और फिर डबल ई है लेकिन एक ई का इस्तेमाल होगा और ई को लिखते हैं, ई के लिए बड़ी ई की मात्रा का इस्तेमाल होता है तो यहाँ पर व पे बड़ी ई की मात्रा आ जाएगी, पी को प, तो ये बन गया वीप। वीप का मतलब होता है रोना। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड है see, S double E see, S के लिए हो गया स और फिर डबल ई है तो उससे उसके लिए बड़ी ई की मात्रा आएगी तो स पे बड़ी ई की मात्रा लगा देंगे तो ये बन जाएगा सी। सी का मतलब होता है देखना। क्लियर है? यहाँ पर पूरी होती है हमारी आज की क्लास। I hope कि आपको इतना समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना।
यहाँ पर पूरी होती है हमारी आज की क्लास।
इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और जो लोग भी एकदम शुरुआत से अंग्रेज़ी सीखना चाहते हैं उन तक ये वीडियो ज़रूर से शेयर कर देना।
I hope कि आपको इतना समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना। इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब।